अध्याय एक, भाग तीन, शिविर में हमारा पहला दिन। Audio book by millionaireminds. हमें उसी दिन शाम को उस उंगली के खेल के मायने समझ में आ गए। यह हमारे जीवन या मृत्यु के लिए लिया गया पहला फैसला या पहला चुनाव था। हमारे काफिले के अधिकतर व्यक्तियों, यानी लगभग नब्बे प्रतिशत साथियों के लिए यह मौत का फरमान था। अगले कुछ ही घंटों में उन्हें मौत की सज़ा सुना दी गई। जो लोग बाईं ओर भेजे गए थे, उन्हें स्टेशन से सीधा कदतमाल करते हुए शवदागृह की ओर भेज दिया गया और फिर वे हमेशा के लिए गहरी नींद सुला दिए गए। वहाँ काम कर चुके एक व्यक्ति ने मुझे बताया कि उस इमारत के दरवाज़ों पर कई यूरोपियन भाषाओं में स्नानघर लिखा था। अंदर जाते ही हर कैदी को एक साबुन का टुकड़ा दिया जाता और फिर, लेकिन शुक्र है कि मुझे वे सब घटनाएँ दोहराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस आतंक के बारे में पहले से ही बहुत से दस्तावेज़ मौजूद हैं और लोग इसके बारे में विस्तार से जानते हैं। हम में से जो लोग बच गए थे, यानी काफिले के साथ आए केवल कुछ प्रतिशत बंदी, उन्हें शाम को यह सब पता चला। मैंने वहाँ पहले से ही रह रहे बंदियों से पूछा कि अन्य बंदियों और मेरे दोस्तों को कहाँ भेजा गया था? क्या उसे बाईं ओर भेजा गया था? उसने पूछा। हाँ, मैंने उत्तर दिया। तब तुम उसे वहाँ मिल सकते हो, उसने एक और इशारा किया। कहाँ? मैंने पूछा। उसने कुछ गज की दूरी पर दिख रही चिमनी की ओर इशारा किया, जिससे निकलती आग की लपट पोलैंड की आसमान पर जाते हुए आगे जाकर एक बादल में ओझल हो रही थी। वह देखो, तुम्हारा दोस्त स्वर्ग की दिशा में जा रहा है, जवाब आया। लेकिन मैं यह बात तब तक नहीं समझ सका जब तक मुझे दो टूक शब्दों में सारी हकीकत नहीं समझाई गई। मैं बातों को सिलसिलेवार ही बता रहा हूँ। अगर मनोवैज्ञानिक नज़रिए से देखा जाए तो स्टेशन से धुंधल से भरी वह सुबह से लेकर शिविर में हमारी पहली रात तक हमारे लिए अभी बहुत कुछ देखना बाकी था। हमें हथियारबंद एसएस पहरेदारों के साथ स्टेशन से दौड़ाया गया। हम शिविर की ओर जाते हुए उन कटीली तारों के पास से गुजरे जिनमें बिजली की करंट था। इसके बाद हमें अपने शरीर को साफ सुथरा करने की कसरत से गुजरना था। जो लोग बच गए थे उनके लिए यह सचमुच का स्नान था। एक बार फिर से हमें यह झूठी तसल्ली होने लगी कि हमारे साथ कुछ बेहतर होने जा रहा था। एसएस अधिकारी दिखने में अच्छे लग रहे थे। जल्द ही हमें उनकी सज्जनता का परिचय भी मिल गया। वे हमारे साथ सिर्फ तभी तक भले बने रहे जब तक उन्होंने हमें फुसलाकर हमारे हाथों पर बंधी गड़ियाँ नहीं हथिया ली। वैसे भी हमें अपनी सारी संपत्ति तो उन्हें देनी ही थी। हमारा सारा सामान अब उनका था। अगर हम अपनी घड़ी उनमें से किसी एक को देते तो हमारे लिए यह फ़ायदेमंद था। शायद वह किसी दिन हमारी भलाई का बदला चुका देता।
हमें एक बरामदे नुमा स्थान पर इंतज़ार करने को कहा गया, जो कीटाणुनाशन कक्ष से बाहर बना था। फिर एसएस के आदमी आए और उन्होंने ज़मीन पर कुछ कंबल बिछा दिए। वे चाहते थे कि हम अपना सारा सामान, हमारी घड़ियों और जेवरात आदि उन कंबलों पर फेंक दें। अब हम कुछ सीधे और मासूम बंदी ऐसे थे जिन्होंने एसएस अधिकारियों से यह पूछकर सबको चकित कर दिया कि क्या वे अपनी शादी की अंगूठियाँ, कोई मेडल या गुड लक पीस अपने साथ रख सकते थे। उन्हें अब भी यह बात समझ नहीं आई थी कि उनके पास कुछ नहीं रहने दिया जाएगा। मैंने पुराने बंदियों में से एक को अपने भरोसे में लेना चाहा। मैं झट से उसकी ओर खिसका और अपने कोट की अंदर वाली जेब में पड़े कागजों की पुलिंदे को दिखाते हुए धीमे से बोला, देखो, मेरे पास एक वैज्ञानिक पुस्तक की पांडुलिपि है। मैं इसे बचाना चाहता हूँ। मैं जानता हूँ कि तुम कहोगे, मुझे तो भगवान को शुक्रिया अदा करना चाहिए कि मेरी जान बच गई। मैं इससे ज़्यादा अपनी किस्मत से और क्या उम्मीद रख सकता हूँ? पर मैं खुद को रोक नहीं सका, इसलिए तुमसे विनती करता हूँ कि तुम किसी भी कीमत पर इस पांडुलिपि को बचाने में मेरी मदद करो। यह मेरी सारे जीवन की जमा पूंजी है। तुम समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ? ऐसा लगा कि शायद उसे बात समझ आने लगी थी। धीरे धीरे उसके चेहरे पर मुस्कान दिखने लगी। ऐसा लग रहा था कि मुझ पर उसको तरस आ गया है। लेकिन फिर उसकी मुस्कान अचानक विस्मय भाव में बदल गई, मानो वह मेरा अपमान कर रहा हो। और तब उसने अपने मुँह से वह शब्द निकाला, शिट। यह शब्द हम शिविरवासियों में जीवन में सदा अपनी मौजूदगी बनाए रखता था। वह अपने हाव भाव से मेरी काफ़ी उपहास कर चुका था। उसी समय मेरा आमना सामना क्रूर सत्य से हुआ और मैंने अपनी मनोवैज्ञानिक प्रतिक्रिया के पहले चरण के आखिरी बिंदु को पहचाना। मैं अपने पिछले जीवन में से एक झटके में ही बाहर आ गया था, यानी अब मुझे पूरी तरह से केवल आज में ही जीना था। अब मेरे पास अपने लिए कुछ भी बचाकर रखने का कोई अधिकार नहीं था। अचानक मेरे साथ बैठे उन सभी लोगों में एक थरथराहट सी दौड़ आई, जो पीले, मुरझाए और थके हुए चेहरों के साथ असहाय भाव में बातचीत में मगन थे। हमें फिर से कड़े स्वर में दिए जा रहे आदेश सुनाई देने लगे और मुक्कों व घूंसों के साथ स्नानघर और रवाना किया गया। जब हम भीतर गए तो एक एसएस अधिकारी हम सबके इंतज़ार में पहले से ही वहाँ मौजूद था। वह बोला, मैं तुम सबको दो मिनट का समय देता हूँ और यह समय मेरी घड़ी के हिसाब से होगा। इन दो मिनटों के भीतर तुम्हें अपने सारे कपड़े उतारने होंगे। तुम्हारे देह पर जो भी है उसे उतार कर अपने पास ही ज़मीन पर रख दो। तुम्हारे पास अपने जूते, गिलेस और टांगों के बीच बंधी गद्देदार पट्टी के सिवा कुछ नहीं बचना चाहिए। मैं गिनती करना शुरू कर रहा हूँ। अब लोगों ने बेहिचक अपने कपड़े फाड़ने आरंभ कर दिए। समय कम हो रहा था।
वे मारे घबराहट के और भी बेदहाल हो रहे थे। घबराकर अपने अंतर्वस्त्र, बेल्ट और जूतों के तस्मों में उलझ रहे थे। फिर हमने पहले कोड़े की फटकार सुनी, नंगी देहों पर चमड़े की कोड़े मारे जा रहे थे। इसके बाद हमें झुंड बनाकर एक ऐसे कमरे में ले जाया गया जहाँ हमारी हजामत हुई। सिर समेत हमारे शरीर के किसी भी अंग पर बाल का एक कतरा तक नहीं छोड़ा गया। इसके बाद हमें स्नान करने के लिए कतारों में भेज दिया गया। हम एक दूसरे को पहचान तक नहीं पा रहे थे, पर हमें यह देखकर बहुत सुकून मिला कि नलों से असल में पानी ही टपक रहा था। जब हम अपने स्नान की बारी आने का इंतज़ार में थे तो अपनी देह के नंगेपन ने हमें एहसास दिलाया कि हमारे पास अब अपने नंगे शरीरों के अलावा और कुछ भी नहीं बचा था। यहाँ तक कि अब उस पर बाल तक नहीं बचे थे। सच कहूँ तो हम सभी अपने इन नग्न अस्तित्वों के वश में थे। ऐसा लगा जैसे अपने पिछले जीवन से हमारा कोई नाता ही ना रह गया हो। मेरे पास चश्मा और बेल्ट बची थी। बाद में डबल रोटी के एक टुकड़े के लिए मैंने वह बेल्ट भी किसी दूसरे को दे दी थी। शरीर के निचले हिस्से में पहनी जाने वाली गद्दीदार पट्टियों के मालिकों के लिए थोड़ा बहुत रोमांच अभी बाकी था। शाम को हमारी झोपड़ी में हमारे वरिष्ठ बंदी अधिकारी ने अपना भाषण देते हुए छत पर लटक रही बिल्लियों की ओर इशारा किया और कहा कि अगर किसी गद्दीदार पट्टी के मालिक ने हमें अपनी पट्टी में से पैसे या कीमती पत्थर वगैरह सिलकर छिपाने की कोशिश की तो वह उसे उसी बिल्ली से लटका कर मार देगा। उसने गर्व से बताया कि शिविर का वरिष्ठ अधिकारी होने के नाते वह ऐसा करने का पूरा हक रखता है। जहाँ तक हमारे जूतों का सवाल था, यहाँ भी मामला इतना आसान नहीं था। हालाँकि हमें उन्हें रखने की इजाज़त तो थी, परंतु जिनके पास अच्छे जूते थे उन्हें उनसे छीनकर बदले में ऐसे जूते दे दिए गए थे जो उनके पैरों में फिट नहीं आते थे। असली मुश्किल तो उन कैदियों के लिए थी जिन्होंने अपने वरिष्ठ कैदी साथियों की सलाह मानकर अपने बड़े व लंबे जूते काट दिए थे और उनकी कटने के निशान छिपाने के लिए उन पर साबुन मल दिया था, जो हमें नहाते समय दिया गया था। एसएस के लोग तो जैसे इसी मौके की तलाश में थे। सभी गुनाहगारों को एक साथ वाले छोटे कमरे में ले जाया गया। कुछ ही देर बाद हमने दोबारा कोड़े बरसने और उन लोगों के कारहाने की आवाज़ सुनी और इस बार ये मारपीट पहले से अधिक समय तक जारी रही। इस तरह हमारे सारे भ्रम धीरे धीरे एक एक कर टूट रहे थे और फिर अचानक हम में से अधिकतर कैदी एक भयंकर किस्म के हास्यबोध में मग्न हो उठे। हम जानते थे कि अब हम हमारे पास हास्यपाद रूप से नग्न जीवन के सिवा खोने के लिए बाकी कुछ बचा नहीं था। जब नलों से पानी आने लगा, हमने अपने और एक दूसरे के बारे में हँसी मज़ाक करने की पूरी कोशिश की। जो भी हो भाई, उन नलों में से तो हमें शुद्ध पानी ही मिल रहा था।
उस विचित्र प्रकार के हास्यबोध के अलावा हम एक और भावना को महसूस कर रहे थे, कौतूहल या जिज्ञासा। मैं पहले भी इस प्रकार की जिज्ञासा का सामना कर चुका था। यह अटपटे हालातों के लिए एक बुनियादी प्रतिक्रिया होती है। एक बार पर्वतारोहण के अनुभव के दौरान मेरी जान पर बन आई थी और दुर्घटना के उस कठिन क्षण में मेरे में केवल यही जानने की कौतूहल बचा था कि इस घटना के बाद मैं जीवित बचूँगा या फिर मुझे अपनी फूटी खोपड़ी के अलावा शरीर के और कौन कौन से अंगों को टूटने फूटने की पीड़ा सहनी पड़ेगी। यही सर्द कर देने वाला कौतूहल ऑशविट्ज़ कैंप में भी मेरा साथ दे रहा था। इसके कारण आसपास के माहौल के असर से अपने मन को किसी तरह मैं दूर भगाने का संभव यही सर्द कर देने वाला कौतूहल ऑशविट्ज़ कैंप में साथ बना रहा। इसके कारण आसपास के माहौल के असर ने अपने मन को किसी तरह दूर भगाने की संभावना की। उस समय यह सोच एक सुरक्षा साधन के रूप में कारगर सिद्ध हो रही थी। हम यह जानने को उत्सुक थे कि इसके बाद क्या होगा और उसके क्या नतीजे सामने आएँगे। मिसाल के लिए, कड़कड़ाती सर्दी के दिनों में हमारी खुली हवा में खड़े होने और स्नान के बाद लंबे समय तक कपड़ों के बिना रहना। अगले कुछ ही दिनों में हमारा यह कौतूहल हैरानी में बदल गया। हैरानी की बात यह थी कि इतना सब होने के बाद भी हमें सर्दी क्यों नहीं लग रही थी। नए कैदियों के लिए ऐसे ही बहुत से हैरत अंगेज अनुभव इंतजार कर रहे थे। हम लोगों के बीच जो लोग चिकित्सा के क्षेत्र से जुड़े थे, उन्होंने इन्हें सबसे पहले जाना। किताबें हमेशा झूठ बोलती हैं। शिविर में आने से पहले मुझे यकीन हुआ करता था कि कुछ ऐसे काम भी हैं जो हम कर ही नहीं सकते, जैसे हम इसके या उसके बिना नहीं सो सकते और हम इसके या उसके बिना नहीं जी सकते, जबकि हम ऑशविट्ज़ में पहली रात ऐसे बिस्तरों में सोए थे जो एक के ऊपर एक कतार में लगे हुए थे। करीबन साढ़े छः से आठ फीट के प्रत्येक तख्त पर नौ बंदी सो रहे थे। उन नौ बंदियों के बीच केवल दो कंबलों का ही सर्दी से बचाने का काम करना था। हम ऐसा करने में सफल रहे, लेकिन हम सबको एक ही करवट लेकर एक दूसरे से बेहतर सटकर भीड़ के बीच सोना पड़ा। हमने गहरी नींद ली। बेशक कुछ बातों से अनजाने में लाभ ही मिल जाता था। हड्डियों को जमा देने वाली सर्दी के बीच ऐसी व्यवस्था ने थोड़ी राहत दी। हालाँकि अपने बिस्तरों पर जूते पहनकर सोने की मनाही थी, पर कुछ लोगों ने उन्हें तकिए की तरह सिरों के नीचे दबा लिया था। उन्हें इस बात की परवाह नहीं थी कि वे जीते कीचड़ से सने हुए थे। बाकी कैदियों को अपना सर अपनी बाजू पर ही टिकाना पड़ रहा था, जो एक ही स्थान पर रखे हुए की वजह से अकड़ रही थी। फिर भी हमें नींद आई और कुछ घंटों के लिए मानो हर प्रकार का कष्ट और जुल्म हमसे छूट गया।
मैं ऐसे ही कुछ और आश्चर्यों के बारे में बताना चाहूँगा, जो उस दौरान हमने अपनी सहन शक्ति की सीमा के बारे में जाने। हम अपने दांत साफ नहीं कर सकते थे। इस मजबूरी और विटामिन की भयंकर कमी के बावजूद हमारे मसूड़े पहले से कहीं ज़्यादा स्वस्थ और मजबूत थे। हमें करीबन छः माह तक एक ही कमीज को तब तक पहनना होता था जब तक वह दिखने में कमीज लगना बंद हो जाती थी। हम कई कई दिनों तक अपने शरीर को साफ नहीं कर पाते थे क्योंकि नलों में पानी जम जाता था और फिर भी हमारे गंदे हाथों पर पड़े छालों और फफोलों में मवाद नहीं भरता था, यदि उनमें बर्फ़ के कारण शीतदंश ना हुए हों। हम में से कई लोगों को पहले कच्ची नींद की शिकायत थी। ये लोग हल्की सी आहट सुनकर भी नींद से उठकर बैठ जाते थे। लेकिन अब यही लोग शोर शराबे के बावजूद अपने उस साथी के भार तले दबे गहरी नींद लेते हुए पाते थे, जो उनके कान से कुछ ही इंच की दूरी पर लंबे लंबे खर्राटे भर रहा होता था। दोस्तोवस्की का एक कथन है, जिसमें उसने साफ शब्दों में यह बात कही है, एक मनुष्य के रूप में हम किसी भी चीज़ के आदी हो सकते हैं। अगर हम, हमसे कोई, अगर अब हमसे कोई इस कथन की सच्चाई के बारे में पूछता तो हमारा जवाब होता, जी हाँ, मनुष्य किसी भी वस्तु का आदी हो सकता है, पर मेहरबानी करके हमसे यह ना पूछें कि ऐसा कैसे होता है। अभी हमारी मनोवैज्ञानिक खोजबीन हमें इतनी दूर तक नहीं ले गई थी और ना ही हम बंदियों के रूप में उस मोड़ तक पहुँचे थे जहाँ ऐसे सवालों का जवाब देना संभव हो। हम अब भी अपने मनोवैज्ञानिक प्रतिक्रियाओं के पहले चरण में थे। भले ही कुछ देर के लिए सही, पर हम में से हर कैदी के मन में कभी न कभी आत्महत्या का विचार अवश्य आया। यह हमारी असहाय अवस्था हर रोज, हर वक्त लगातार मंडराते मौत के खतरे और दूसरे बंदियों की मौत के बहुत पास से देखने के अनुभव की उपज थी। अपने निजी संकल्प के अनुसार, जिसके बारे में हमें बाद में चर्चा करेंगे, मैंने शिविर के पहले ही दिन स्वयं से वादा किया था कि मैं कभी भी उन करंट वाले तारों को गले से नहीं लगाऊँगा जो हमारे शिविर के आसपास लगाए जाते थे। प्राय शिविर में आत्महत्या करने के लिए इसी लोकप्रिय तरकीब का नाम लिया जाता था। आत्महत्या करने की इच्छा रखने वाला व्यक्ति जाकर करंट वाले कटीले तारों को छू लेता और मेरे लिए यह फैसला कर पाना बहुत मुश्किल भी नहीं रहा। वैसे भी शिविर में रह रहे लोगों को औसतन जीवन काल को ध्यान में रखते हुए आत्महत्या करने का कोई तुक भी नहीं बनता था, क्योंकि हमारे लंबे समय तक बचने की संभावना बहुत कम थी। केवल कुछ ही लोग इसके अपवाद के रूप में गिने जा सकते थे, जो हर प्रकार के चुनाव की प्रक्रिया से बेदाग निकल जाते हों। आश्विज के नए कैदी अपने सदमे की पहली अवस्था के दौरान मौत से भयभीत नहीं हुए। यहाँ तक कि पहले कुछ दिन के बाद कैदियों के लिए गैस चैम्बर का भय भी जाता रहा।
जो भी हो, कम से कम गैस चैम्बर होने के कारण आत्महत्या की नौबत नहीं आती थी। ये गैस चैम्बर ही दुर्बल कैदियों के लिए मृत्यु का दूसरा नाम बन जाते थे। इस Audiobook को पूरा सुनने के लिए आपका धन्यवाद।